उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर Delhi में नड्डा की बैठक, मुख्यमंत्री yogi adityanath होंगे शामिल। बाराबंकी में ट्रक ने मारी बस में टक्कर, 18 की मौत पर मौके पर ही मौत, 15 यात्रियों की हालत गंभीर। बसवराज बोम्मई को मिली कर्नाटक की कमान, बोम्मई ने केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और पूर्व सीएम बीएस येदियुरप्पा से की मुलाकात। जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में बादल फटा, 4 लोगों की मौत, 30 से अधिक लापता। मुंबई के अंधेरी में हादसा, 4 मंजिला इमारत गिरी, 5 लोग बुरी तरह घायल। तो स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं Prime Tv. करते हैं शुरुआत देश और दुनिया की तमाम खास खबरों के साथ। जम्मू कश्मीर में लगातार भारी बारिश हो रही है। इस बीच जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ से बादल फटा। ये बादल किश्तवाड़ के गुलाबगढ़ इलाके में फटा है। हादसे के बाद कई लोगों के लापता बता होने की आशंका जताई जा रही है। फिलहाल एसडीआरएफ और जम्मू कश्मीर पुलिस की टीम घटनास्थल के लिए रवाना हो गई है। भारी बारिश की वजह से नेटवर्क ठप हो गया है। बता दें कि देश के कई राज्यों में इन दिनों बारिश का कहर जारी है। दिल्ली एनसीआर और पश्चिमी हिमालयी राज्यों सहित उत्तर पश्चिम भारत में बहुत भारी से बेहद भारी बारिश हो रही है। तो लगातार बारिश होने के चलते परेशानियां भी बढ़ती जा रही हैं। इसी को लेकर जम्मू कश्मीर में भी लगातार लोगों के लापता होने की खबरें सामने आ रही है, जिसको लेकर सर्च ऑपरेशन भी चलाया जा रहा है। बता दें कि गुलाबगढ़ इलाके में बादल फटने से हादसा हुआ है, जिसमें कई लोग लापता बताए जा रहे हैं। फिलहाल एनडीआरएफ की टीम और जम्मू कश्मीर पुलिस की टीम घटनास्थल के लिए रवाना हो चुकी है, लेकिन नेटवर्क फेलियर भी एक बड़ा बड़ी दिक्कत बन जाती है इस टाइम पे, क्योंकि नेटवर्क भी चला जाता है, लेकिन लोगों को बचाने का कार्य किया जा रहा है। अगले साल होने वाले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी अपनी कमर कस चुकी है। जानकारी के मुताबिक उत्तर प्रदेश के भाजपा सांसद Delhi में पार्टी प्रमुख jp nadda से मुलाकात करेंगे। बता दें कि दोनों दिनों तक चलने वाली इस बैठक में विधानसभा चुनाव की रणनीति पर चर्चा की जाएगी और कहा जा रहा है कि यूपी के मुख्यमंत्री yogi adityanath के साथ उनके दो डेप्यूटी सीएम दिनेश शर्मा और केशव प्रसाद मौर्य भी बैठक में मौजूद रहेंगे। इस दौरान लोकसभा राज्यसभा दोनों के ही सभी भाजपा सांसदों को बैठक में भाग लेने के लिए कहा गया है। तो CM yogi adityanath की अगुवाई में और jp nadda की अगुवाई में ये बैठक की जाएगी, जिसमें CM yogi adityanath और दोनों डेप्यूटी सीएम दिनेश शर्मा और केशव प्रसाद मौर्य भी मौजूद रहेंगे। बता दें कि आगामी चुनाव को लेकर लगातार बीजेपी में मंथनों का दौर जारी है। इसी को लेकर विधायकों की भी बड़ी बैठक बुलाई गई है आज Delhi में। दो दिवसीय दौरे पर CM yogi adityanath दिल्ली गए हुए हैं, जहां पर बैठक होगी। आगामी चुनाव को लेकर तैयारियों का जायजा लिया जाएगा, विधायकों से भी बात होगी, मंत्रिमंडल विस्तार पर भी मोहर लग सकती है। बाराबंकी में लखनऊ हाईवे पर बड़ा हादसा हो गया। राम सनेही घाट के कल्याणी नदी के पास डबल डेकर बस को लखनऊ की ओर से आ रहे ट्रक ने टक्कर मार दी। इससे बस में सवार और उसके नीचे सो रहे लोग उसकी चपेट में आ गए। प्राथमिक सूचना के अनुसार टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि हादसे में अठारह लोगों की मौत हो गई, जबकि तेरह से ज्यादा यात्री घायल हो गए। घायलों को राम स्नेही घाट सीएससी ले जाया गया, जहां से गंभीर रूप से घायलों को इलाज अस्पताल जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया है। पुलिस टीम ने स्थानीय लोगों के साथ कड़ी मशक्कत के बाद शवों को हाईवे से हटाया और घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। और आगे की जानकारी मिली है कि मारे गए लोगों के परिजनों को दो दो लाख और घायलों को पचास हजार के मुआवजे का ऐलान कर दिया गया है। तो बड़ा हादसा बाराबंकी हाईवे पर हुआ, जहां पर एक ट्रक ने बस को टक्कर मार दी, जिसमें कई यात्री सवार थे। बेहद दर्दनाक हादसा, अठारह लोगों की मौत की खबर आ रही है। आपको बता दें वहीं तेरह से अधिक लोग घायल बताए जा रहे हैं, यानी कि कई लोग इस बस में सवार थे, जिसमें से 30-35 लोगों के सवार थे इस बस में। उसके बाद यह हादसा हुआ। मैं इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता रेहान वारसी बाराबंकी से जुड़ चुके हैं। तो रेहान, मैं आपसे जानना चाहूंगी, बेहद दर्दनाक हादसा था ये, अठारह लोगों की मौत हो गई है, किस वक्त यह हादसा हुआ और अभी क्या स्थिति देख पा रहे हैं?
जी कीर्ति, बिल्कुल बताना चाहूंगा कि ये जो बस थी वो बाराबंकी होते हुए बिहार जा रही थी और रास्ते में बस खराब हो जाने के कारण हाईवे पे बस रुकी थी ढाबे पे, तभी खराब मौसम के मौसम के कारण पीछे से ट्रक टक्कर मार देता है और इसी कारण 18 लोगों की मौत हो जाती है और मौके पर कई लोग घायल हो जाते हैं। साथ ही साथ पुलिस की टीम वहां पर पहुंच जाती है, मौके पर एडीजी एस एन सावत पहुंचते हैं और इसके बाद आगे की कार्रवाई की जाती है। फिलहाल जो घायल लोग हैं उनको लखनऊ के केजीएमसी में भर्ती कराया गया है और घायलों को बेहतर उपचार के लिए सुविधा मुहैया कराई जा रही है। इसी के साथ साथ प्रधानमंत्री समेत मुख्यमंत्री yogi adityanath ने शोक व्यक्त किया है और जो घायल, जो मृत लोग हैं उनको दो लाख मुआवजा और साथ ही साथ जो घायल है उनको पचास हजार रुपए मुआवजे दिए जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ रेहान वारसी जुड़ने के लिए। तो लगातार आपको बता दें कि ये बड़ा हादसा हुआ है, उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जिले का ये मामला है, जहां पर ये बड़ा हादसा हुआ जिसमें तीस से पैंतीस लोग बस में सवार थे।
जिनकी इस हादसे में दर्दनाक मौत हो गई। अठारह लोगों ने अपनी जान इस हादसे में गंवाई है। वहीं CM Yogi adityanath ने भी इस मामले का संज्ञान लेते हुए मृतकों के प्रति संवेदना व्यक्त की है। साथ ही साथ उनका साफ तौर पर कहना है कि जो लोग इस दुर्घटना का शिकार हुए हैं, उनके परिवारों के, जिनकी मृत्यु उस दुर्घटना के कारण हुई है, उनके परिवारों को दो दो लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। वहीं घायलों को भी पचास हजार रुपए की धनराशि देने की बात की गई है। तो बड़ा हादसा देर रात का है, जहां पर एक ट्रक ने बस को जोरदार टक्कर मार दी, जिसके चलते ये हादसा हुआ। महाराष्ट्र में मानसूनी बारिश का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। मुंबई के अंधेरी इलाके में एक चार मंजिला इमारत ढह गई। इस घटना में पांच लोगों के घायल होने की सूचना है। घायल लोगों के इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवा दिया गया है। बता दें कि इमारत गिरने पर चार लोगों की दर्दनाक मौत हो गई थी और ग्यारह लोग बुरी तरह से घायल हो गए। ये एक रिहायशी इमारत थी। इस हादसे में मरने वाले सभी लोग एक ही परिवार के सदस्य थे। हादसे में घायल सभी लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। घायलों को घाटकोपर में स्थित उपचार के लिए राजावाड़ी अस्पताल और सायन के लोकमान्य तिलक मेमोरियल अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तो जैसे ही बारिश शुरू होती है, इस तरह की घटनाएं हो जाती है, क्योंकि जर्जर ये जो बिल्डिंगें होती हैं इनकी ओर कोई ध्यान नहीं जाता है। जर्जर बिल्डिंग ये जब बारिश होती है, मानसून आता है, भारी बारिश के चलते ये बिल्डिंग्स एक एक एकाएक करके पूरी की पूरी गिर जाती हैं। और ऐसा ही हादसा एक बार फिर मुंबई में देखने को मिला, जहां चार मंजिला इमारत भरभरा के गिर गई, जिसके चलते इसके नीचे दब के कई लोगों की मौत हो गई है। रेस्क्यू ऑपरेशन किया गया, लोगों को बाहर निकाला गया है। तो मानसूनी बारिश का कहर जो है वो लगातार बरस रहा है और महाराष्ट्र में इस बार बारिश जो है वो अनुमान से कई ज्यादा हो रही है, जिससे बाढ़ जैसी संभावनाएं भी पैदा होने लग गई हैं। देश के कई राज्यों में भारी बारिश का कहर जारी है। कई दिनों से गर्मी झेल रहे लोगों को र-, कुछ राहत मिली है। दिल्ली के भी कई इलाकों में बारिश हुई। मौसम विभाग का अनुमान था कि दिल्ली समेत हरियाणा और राजस्थान के कुछ इलाकों में भारी बारिश होगी। अब यूपी बिहार में भी मौसम करवट लेने वाला है। यूपी के भी कई इलाकों में लगातार बारिश हो रही है और बिहार के लिए अलर्ट जारी किया गया है। बिहार में भारी बारिश के साथ आकाशीय बिजली गिरने की भी संभावना है। तो मानसून से राहत मिली है, लेकिन तकलीफें भी बढ़ जाती हैं। हालांकि दिल्लीवासियों को राहत मिली है क्योंकि मौसम खुशमिजाज हो गया है और बारिश ने गर्मी और उमस को कम कर दिया है।
एक तरफ जहां देश में रोजाना नए कोरोना केस की संख्या घट रही है, वहीं केरल से एक चिंताजनक समस्या सामने आ रही है। केरल देश का पहला राज्य बन गया है जहां पिछले 50 दिन में पहली बार 20,000 से ज्यादा नए केस सामने आए। केरल में कोविड 19 के बाईस हजार एक सौ उनतीस नए मामले सामने आए, जिसके बाद कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर तैंतीस लाख पांच हजार दो सौ पैंतालीस हो गई। वहीं जांच संक्रमण दर फिर से बारह फीसदी के पार हो गई। राज्य में पिछले 24 घंटे में एक सौ छप्पन मरीजों की मौत के बाद मृतकों की संख्या बढ़कर सोलह हजार तीन सौ छब्बीस हो गई। सबसे ज्यादा मामले चार हजार सैंतीस मलप्पुरम से सामने आए हैं। तो लगातार यह आशंका जताई जा रही थी कि कोविड का बिहेवियर नहीं जाना जा सकता, कभी भी मामले बढ़ सकते हैं और ऐसा ही सामने आ रहा है केरल से, जहां पर एकाएक मामलों में वृद्धि हुई। कई मामले सामने आए हैं जो चिंताजनक है। केरल में बाईस हजार से अधिक मामले सामने आए, जो चिंता का बड़ा विषय बन गए हैं। हिमाचल प्रदेश में मानसून अब जमकर तबाही मचा रहा है, लगातार बारिश जारी है। लाहौल में कई जगह बादल फटे और बारिश ने सबसे अधिक तबाही मचाई। घटना में उदयपुर में दो शख्स की मौत हो गई, जबकि सात लोग लापता हैं। अब तक दो शव मिले हैं। चार नेशनल हाईवे बंद हैं। लेह मनाली हाईवे के अलावा चंबा पटो, पठानकोट हाईवे बंद हुआ है। जगह जगह भूस्खलन से करीब सात पर्यटक व स्थानीय वाहन फंस गए हैं। वहीं चंबा जिले में भरमौर, पठानकोट, एनएच व चनेर के पास भारी बारिश से हुए भूस्खलन को हटाने में जुटी जेसीबी का हेल्पर साथ में आ, नाले में के तेज बहाव में बह गया। फिलहाल के लिए बस इतना ही। जल्द हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Prime Tv.